हेलो गाइस, तो स्वागत है आप सभी का हमारी एक और चार्ट एनालिसिस की वीडियो में। तो बात करें अगर आज हम banknifty की, banknifty का पाँच मिनट का चार्ट है और banknifty ने इस हमें रेड कैंडल के साथ आज यहाँ कहीं ओपनिंग दी। ओपनिंग देने के बाद इसने यहाँ से एक अप साइड का मूवमेंट दिखाया और मूवमेंट दिखाने के बाद हमारा जो एक जोन था जिसके ब्रेकआउट पे हमें ट्रेड लेना था वो एक ये जोन था प्रीवियस डे क्लोजिंग के आसपास, जहाँ पर मार्केट ने अ, एक अच्छा ब्रेकआउट दिया। और ब्रेकआउट देने के बाद यहाँ पर इसने प्रॉपर बायर्स को ट्रैप किया। बायर्स को ट्रैप करने के बाद ये जब यहाँ से वापस नीचे आया तो एक क्विक मूवमेंट देखने को हमें मिला डाउन साइड में। और उसके बाद यहाँ पर ये पूरे दिन भर एक कंसोलिडेशन फेज के अंदर ही रहा, जहाँ पर हमें एक प्रॉपर एक अच्छी, जिसको हम बोल सकते हैं कि हमें ऑप्शन बायर अगर हम हैं और हमें एक अच्छा मोमेंटम चाहिए ट्रेड में, तो वो हमें नहीं मिला। तो हमने यहाँ पर एक जोन क्रिएट कर दिया था। उस जोन को क्रिएट करने के बाद हमें ये था कि अगर मार्केट इस जोन को अगर कहीं ना कहीं ब्रेकआउट देता है तो हम वहाँ पर ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। और वही हुआ, मार्केट ने यहाँ पर इस जोन का ब्रेक डाउन पहले इस कैंडल के साथ नीचे की तरफ दिया और यहाँ पर ब्रेक डाउन देने के बाद हम यहाँ पर जो वेट कर रहे थे वो वेट कर रहे थे, अगर हम इसके अंदर डायरेक्ट एंट्री बनाते तो डायरेक्ट एंट्री में हमारा यहाँ पर स्टॉप लॉस हिट हो जाता, क्योंकि यहाँ पर पहले ही ऑलरेडी अप साइड में बायर्स ट्रैप हो चुके थे। तो हम यहाँ पर एक पुल बैक का इंतजार कर रहे थे और यहाँ पर फिर हम रिवर्सल पर एक ट्रेड एग्जीक्यूट करते, बट ऐसा नहीं हुआ और मार्केट यहीं से रिवर्स करने लग गया। रिवर्स करने के बाद हमें जो एक ट्रेड एग्जीक्यूट करना था तो हम यहाँ पर बैठे थे कि इस रेंज के अंदर जैसे ही यहाँ पर अगर ब्रेकआउट आता है या ब्रेक डाउन आता है तो हम यहाँ पर एक ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे, और वही हुआ, ब्रेकआउट दिया, ग्रीन कैंडल ने हमें ब्रेकआउट दिया। ब्रेकआउट देने के बाद एक पुल बैक आया इस रेड कैंडल के अंदर। जैसे ही रेड कैंडल का पुल बैक हमें यहाँ पर मिला तो यहाँ पर हमें कंफर्मेशन था कि यहाँ पर एक अच्छा ट्रेड बन सकता है और हमने यहाँ इसके हाई के आसपास यहाँ पर एक ट्रेड एग्जीक्यूट किया और यहाँ से 50 टू 60 पॉइंट का मूव कैप्चर किया, क्योंकि आज हमने देख लिया था हाफ डे के अंदर मार्केट के अंदर कोई ऐसा मोमेंटम नहीं था जहाँ हम ट्रेड कर पाते। तो यहाँ पर हम 50-60 पॉइंट का इस यहाँ कहीं हम एक ट्रेड से बाहर आ जाते हैं। और सेकंड डे में जो मार्केट ने यहाँ पर एक हाई बनाया उसका फिर मार्केट ने इस हाई को तोड़ा ही नहीं और यहाँ से वो कंटिन्यूअसली एक नीचे डाउन साइड का उसका मूवमेंट देखने को हमें मिला। बात करें अगर हम कल की, अगर कल हम क्या एक ट्रेड प्लान कर सकते हैं तो ये एक हमारी एक क्रूशियल ट्रेंड लाइन का सपोर्ट है जो कि पाँच मिनट में हमें देखने को मिल रही है। ये एक ट्रेंड लाइन का सपोर्ट है जो कि यहाँ पर अगर ये यहाँ कहीं ब्रेक करती है नीचे, कल अगर यहाँ गैप डाउन ओपनिंग होती है तो हम फिर भी एक रिकवरी को हम देखेंगे कि यहाँ पर मार्केट आया और यहाँ पे एक सेलिंग पैटर्न बना के फिर अगर यहाँ पर अगर हमें नीचे ब्रेकडाउन देता है तो हम यहाँ कहीं शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी देखेंगे। और अगर मार्केट गैप होता है तो हमारे लिए ये जो एक जोन है, ये जोन हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट जोन बन चुका है। यहाँ से अगर यहाँ के बीच में अगर मार्केट कहीं हमें ओपनिंग देता है और ओपनिंग देने के बाद जब यहाँ पर हमें इस रेंज का ब्रेकआउट मिलता है तो फिर हम यहाँ पर एक ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं निफ्टी बैंक के अंदर। क्योंकि बात करें अगर निफ्टी बैंक के डेली के चार्ट की, तो निफ्टी बैंक के डेली के चार्ट में हमने प्रीवियस हमारी वीडियोस के अंदर भी ये देखा था कि यहाँ पर एक प्रॉपर डब्ल्यू पैटर्न का ब्रेकआउट हमें देखने को मिला है। डब्ल्यू पैटर्न का इस यहाँ इस रेंज का जो ब्रेकआउट हमें निफ्टी बैंक ने दिया है वो एक अच्छा ब्रेकआउट था, बट उसके बाद मार्केट इसी जोन के अंदर रह चुका है। और अब हम यहाँ पर एक मूवमेंट जो देख सकते हैं वो एक अपसाइड में इस रेंज में और डाउन साइड में इस रेंज का जब तक हमें ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन नहीं मिलेगा तब तक हम एज अ ऑप्शन बायर एक अच्छा मूवमेंट एक्सपेक्ट नहीं कर सकते मार्केट के अंदर, क्योंकि मार्केट जो है वो ऑप्शन सेलर की जब्त में आ चुका है। अब यहाँ से कहीं अगर मार्केट अपवर्ड डायरेक्शन में या डाउनवर्ड साइड डायरेक्शन में अगर कोई ट्रेड देता है हमें ब्रेकआउट ब्रेकडाउन के बाद, तो हम यहाँ पर एक अच्छा मूवमेंट कैप्चर करने के लिए बैठे हैं।